या बाईश आप जह हो बोलो गुर्देव सनातन हिंडू और अध्यात में ये तीनों पर थोड़ा सा बोल देंगे ज़्यादा अच्छा रहे गया कोई अलग नहीं है देखो सनातन हिंडू सनातन का मतलब होता है प्राचीन हिंडू का मतलब होता है हिंद हमारा जो भारत है हिंदी भासी जहां हमारे भारत में हिंदू का सीधा सा लॉजिकली जो आपकी भासा में जो समझ में आए वो अर्थ ये है जिसमें हमारे सनातन के जो देवी देवता हैं प्राचीन देवी देवता हैं जो आधिकाल से पुझ उपासक इस सारे संसार के आधार रहे उनके प्रती अगाद शुद्धा का भाव प्रगट रखना ही हिंदू और सनातनी हैं हिंदू में और सनातनी में कोई अंतर नहीं हैं दोना एक ही हैं हिंद प्रदेश में हिंद छेतर में रहने हैं बाले लोग हिंदू कहलाते हैं हिंदू का मतलब है जो बैदिक परंपरा के उपासक हैं हिंदू का मतलब है जो हमारे रिसी मुनियों के बताए हुए आधार पर ज सिखा चोटी गले में कंठी मालाव मुख में राम हैं अध्यात का मतलब है अपने प्राचीन परंपराओं में डूबे रहना तो कोई अलग-अलग विस है नहीं एक ही विस है जुग जुग जी एला